हेलो इस्टुटेंट्स, वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल अडिटोडे क्लासेज भाई गरी मासीम, आज हम लोग BCA Seconds M की Math Mathematics 2 पढ़ रहे हैं, जिसमें हम लोग की Unit 2 का Chapter, Function चल दा है, ठीक है, तो Function आज हम लोग का First Lecture है, Function का, जिसमें हम लोग सबसे पहले Mapping तो देखिए, Intu Mapping क्या होती है, Set A है, इसको हम Domain बोलते हैं, ये Set B है, इसको Range बोलते हैं, Set A के Elements पे जब हम function लगाते हैं, तो हमें Set B के Elements मिलते हैं, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो कि Image मिलती है हमें Set B में, ठीक है, तो इसमें Set B या Range वाला जो Set होता है, इसमें Intu Mapping में एक элемent, कम से कम एक элемent ऐसा होता है, जो Set A के Element में function लगाने के बार B का element नहीं मिलता है, तो एक element इसमें कम से कम एक элемent इसमें बच जाता है, on to mapping किसे बोलते हैं कि set a के हर element में अगर हम function लगाते हैं तो हमें set b के element मिलते हैं कोई भी element इसमें खाली नहीं रहता जो image ना हो set a के element की one one mapping क्या होता है set a के element के हर एक element की एक image set b के element में आपको मिलेगी one one on to mapping का मतलब यही होता है कि on to mapping में कोई भी range के element में कोई भी element खाली नहीं रहता तो one one on to mapping मतलब domain के हर एक element का range में आपको element मिलेगा set a में function लगाने के बात many one on to mapping क्या होता है many one on to mapping क्या होता है देखिए set a के element जैसे इसमें देखिए a और c की image a और b की image बन रही set b के element में 2 पे ठीक है seek element की बन रही है one और d की मिल रही है three तो many one on to mapping on to mapping में कोई भी element range में खाली नहीं रहता है सबकी image होती है set a के element की हर एक element की image set b में आपको मिलेगी ठीक है one one into mapping into mapping आप पढ़ चुके हो क्या होता है set b का कोई एक element आपका रह जाता है खाली जो set a के element की image उसमें किसी भी element की image उसमें एक element ऐसा होता है जो इमेज नहीं होती है तो इसमें कौन सा element है ऐसा four element है ऐसा set b का जो set a के किसी भी element में function लगाने के बाद नहीं मिल रहा है ठीक है अब many one into mapping one one into mapping तो आपने पढ़ ली मैंनी one into mapping क्या होगा इंटू अगर आ गया है इसका मतलब range के बाला जो set होगा जो b set है इसमें कोई न कोई एक element खाली रह जाएगा जो set a के element की image नहीं हो ठीक है तो यह हो गया मैंनी one into mapping all the best to all of you thank you